pharmacotherapeutic के 3 मार्क्स के जो भी important क्वेश्चंस है वो सारे क्वेश्चंस हम आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल the pharma course 2.0 पे। तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं pharmacotherapeutic के important क्वेश्चंस के बारे में। pharmacotherapeutic के 3 मार्क्स के जो भी important क्वेश्चंस है वो सारे क्वेश्चंस हम आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पर उससे पहले एक बात बताना चाहती हूँ, तो जो भी क्वेश्चंस हमने निकाले हैं प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स में से, जो भी समर का और विंटर का पेपर था 2023 में हुआ था, तो उनमें हमने कुछ सिमिलर टॉपिक्स देखे। जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था, जो 5 मार्क्स के क्वेश्चन हमने देखे थे तब भी बताया था कि जो 5 मार्क्स के लिए क्वेश्चंस आए थे उसमें से ऑलमोस्ट 5 क्वेश्चंस जो है वो सेम टॉपिक में से आए थे। मतलब विंटर में भी वही टॉपिक दिए थे और समर में भी वही टॉपिक दिए थे। तो कौन से वो important topics है जो कि पेपर में बार बार पूछे गए हैं, वो भी हम उनके बारे में भी हम देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं important क्वेश्चंस pharmacotherapeutic के जो कि 3 मार्क्स के होते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है write about the objective of pharmacotherapeutics. तो pharmacotherapeutic के ऑब्जेक्टिव यहाँ पर पूछे गए हैं। तो ऑब्जेक्टिव पूछिए, इसी तरीके से क्वेश्चन अराइज होंगे। ऑब्जेक्टिव लिखने के लिए कहा जाएगा या फिर स्कोप या फिर फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट, इसी तरीके के छोटे छोटे क्वेश्चन यहाँ पर अराइज होते हैं। तो उसी हिसाब से उन क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, write about the objectives of pharmacotherapeutics. तो pharmacotherapeutic की यहाँ पर आपको सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स लिखने हैं। Then next है question number 2, describe pharmacological management of hypertension. तो फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट जो है वो यहाँ पर आपको डिस्क्राइब करनी है हाइपरटेंशन की। अब एक कमेंट आई थी कि जो फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट होता है, जो भी ट्रीटमेंट होता है, उसमें डिस्क्राइब करना पड़ता है कि नहीं करना पड़ता है। तो डिस्क्राइब सिर्फ आपको समझने के लिए वहाँ पर दिया रहता है। वहाँ पर अगर फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट पूछा जाए तो उसमें सिर्फ आपको उसका क्लास लिखना है और उसका एग्जाम्पल लिखना है, उसका जो भी एक्सप्लेनेशन है वो वहाँ पर आपको नहीं देना पड़ता। अगर क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाए कि हाइपरटेंशन इस कंडीशन में बीटा ब्लॉकर जो है वो किस तरीके से काम करते हैं, तो उस कंडीशन में आपको उसका एक्सप्लेनेशन देना पड़ेगा कि बीटा ब्लॉकर किस तरीके से काम करते हैं। उस तरीके के क्वेश्चन में आपको लिखना पड़ेगा, डिस्क्राइब करना पड़ेगा। पर अगर सिर्फ फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट लिखने के लिए बोला गया है तो आपको सिर्फ क्लास लिखना है और उसके एग्जाम्पल्स लिखने हैं, बस इतना ही लिखना है, बाकी उनको एक्सप्लेन नहीं करना है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। Then next है question number 3, define hypertension, what lifestyle changes need to taken in हाइपरटेंशन, तो हाइपरटेंशन की यहाँ पर डेफिनेशन पूछी गई है और बोला गया है what lifestyle changes need to taken in hypertension. तो हाइपरटेंशन इस कंडीशन में कौन से लाइफस्टाइल चेंजेस करनी पड़ती है वो यहाँ पर पूछा गया है। अब सीधे तरीके से भी पूछ सकते हैं कि what is the non pharmacological management of hypertension. Non pharmacological management मतलब क्या होता है, जो हम लाइफस्टाइल चेंजेस करते हैं वही नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट में इंक्लूड होता है। तो वही ये क्वेश्चन है, पर किस तरीके से पूछा गया है आप देखिए, what lifestyle changes need to taken in hypertension. तो इसमें वही आता है जो नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट है वही यहाँ पर आपको लिखना है। Then next है question number 4, explain mechanism of RAAS. तो रास का जो मैकेनिज्म है वो यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करना है। रास मतलब क्या होता है, रेनिन एंजियोटेंसिन अल्डोस्टेरॉन सिस्टम। अब ये क्या है, हाइपरटेंशन की पैथोफिजियोलॉजी में ये सिस्टम इंक्लूड होता है, तो इसी का मैकेनिज्म यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करना है। तो इस तरीके से क्वेश्चन भी अराइज हो सकते हैं। Then next है question number 5, write a note on angina pectoris. तो एंजाइना पेक्टोरिस के ऊपर यहाँ पर आपको नोट लिखना है। अब नोट लिखने के लिए कहा गया है तो 3 मार्क्स के हिसाब से ही यहाँ पर आपको इसके ऊपर नोट लिखना है। Then next है question number 6, define emphysema and chronic bronchitis, mention clinical manifestation of COPD। तो यहाँ पर एम्फाइसेमा और क्रोनिक ब्रोंकाइटिस के डेफिनेशन लिखने के लिए कहा गया है और उसके जो क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन है किसके, COPD के। COPD मतलब क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज। तो क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज के जो भी क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन मतलब सिम्टम्स है वो यहाँ पर आपको मेंशन करने हैं। तो इस तरीके से क्वेश्चंस भी अराइज हो सकते हैं। Then next है question number 7, write etiopathogenesis and clinical manifestation of asthma. तो अस्थमा के जो इटियोपैथोजेनेसिस और क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन, इटियोपैथोजेनेसिस मतलब इटियोलॉजी और पैथोफिजियोलॉजी दोनों यहाँ पर लिखने हैं और क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन मतलब उसके सिम्टम्स, तो वो यहाँ पर आपको लिखने हैं अस्थमा के। Then next है question number 8, what are different type of asthma. Asthma के जो डिफरेंट टाइप्स होते हैं वो यहाँ पर आपको लिखने हैं। Then next है question number 9, explain different type of diabetes mellitus. तो डायबिटीज मेलाइटस के जो भी टाइप्स होते हैं वो यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करने हैं। तो इस तरीके से क्वेश्चंस भी अराइज हो सकते हैं उनके टाइप्स के रिलेटेड, फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट के रिलेटेड, इटियोपैथोजेनेसिस के रिलेटेड, मतलब छोटे छोटे क्वेश्चन ही 3 मार्क्स के लिए पूछे जाते हैं। Then next है question number 10, write a note on hyperthyroidism. तो हाइपरथायराइडिज्म के ऊपर नोट लिखने के लिए कहा गया है। वैसे ये क्वेश्चन जो है हाइपरथायराइडिज्म से रिलेटेड या फिर हाइपोथायराइडिज्म से रिलेटेड अभी तक प्रीवियस ईयर के पेपर में पूछे नहीं गए हैं। जो भी हाइपरथायराइडिज्म और हाइपोथायराइडिज्म है इससे रिलेटेड एक भी क्वेश्चन 5 मार्क्स के क्वेश्चन में भी नहीं पूछा गया है और 3 मार्क्स के क्वेश्चन में भी नहीं पूछा गया है, पर इससे रिलेटेड क्वेश्चन अराइज हो सकते हैं, इसलिए ये टॉपिक भी आपको स्किप नहीं करने हैं। Then next है question number 11, give the management of parkinsonism.
पार्किंसंस डिसीज, पार्किंसनिज्म मतलब पार्किंसंस डिसीज जो होता है उसका मैनेजमेंट यहाँ पर आपको लिखने के लिए कहा गया है। अब मैनेजमेंट कौन सा लिखना है ये स्पेसिफाई किया है क्या कि फार्माकोलॉजिकल लिखना है या फिर नॉन फार्माकोलॉजिकल लिखना है, नहीं किया है यहाँ पर स्पेसिफाई, इसलिए यहाँ पर आपको दोनों मैनेजमेंट मतलब फार्माकोलॉजिकल और नॉन फार्माकोलॉजिकल दोनों मैनेजमेंट यहाँ पर आपको लिखने हैं। तो अगर इस तरीके से क्वेश्चन आए सिर्फ मैनेजमेंट बोला तो उस कंडीशन में आपको दोनों लिखना है। अगर वहाँ पर स्पेसिफाई किया हुआ रहा कि फार्माकोलॉजिकल ही लिखिए या फिर नॉन फार्माकोलॉजिकल ही लिखिए तो उस हिसाब से आपको वो स्पेसिफिक मैनेजमेंट लिखना है। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। Then next है question number 12, explain pharmacological management of Parkinson's disease. तो पार्किंसंस डिसीज की यहाँ पर फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट पूछी गई है, मतलब यहाँ पर स्पेसिफाई किया गया है कि एक स्पेसिफिक फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट यहाँ पर आपको लिखनी है, उसको एक्सप्लेन करना है। तो इस तरीके से अगर क्वेश्चन आया तो उस हिसाब से आपको वही उसी का आंसर लिखना है। अगर सिर्फ मैनेजमेंट आया तो आपको दोनों लिखना है। तो इस तरीके से क्वेश्चन अराइज होते हैं। Then next है question number 13, explain etiopathogenesis and clinical manifestation of GERD. GERD मतलब क्या होता है? गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिसीज। तो इसके इटियोपैथोजेनेसिस, इटियोपैथोजेनेसिस मतलब इटियोलॉजी और पैथोफिजियोलॉजी और उसके सिम्टम्स यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करने हैं। तो इस तरीके से क्वेश्चन अराइज हो सकते हैं। The next है question number 14, what are 3 stages of ALD। ALD मतलब अल्कोहलिक लीवर डिसीज। तो इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन अराइज हो सकते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो इसके रिलेटेड जो फैटी लीवर होता है इससे रिलेटेड क्वेश्चन अराइज हो सकते हैं कि फैटी लीवर मतलब क्या होता है, तो ऐसे क्वेश्चन अराइज हो सकते हैं। तो ये टॉपिक भी इंपॉर्टेंट है, ये भी स्किप आपको नहीं करना है। तो इसके जो 3 स्टेजेस है वो यहाँ पर आपको लिखने के लिए कहा गया है। Then next है डिस्क्राइब पेप्टिक अल्सर। अब पेप्टिक अल्सर को डिस्क्राइब करने के लिए कहा गया है तो 3 मार्क्स के हिसाब से ही आपको यहाँ पर उसको डिस्क्राइब करना है। Then next है question number 16, what is difference between ulcerative colitis and Crohn's disease. तो यहाँ पर डिफरेंस बिटवीन का क्वेश्चन आया है। वैसे प्रीवियस ईयर के पेपर में डिफरेंस बिटवीन का अभी तक कोई भी क्वेश्चन पूछा नहीं गया है, पर इस तरीके से क्वेश्चन आ सकते हैं। जैसे यहाँ पर अल्सरेटिव कोलाइटिस और क्रोन्स डिसीज में डिफरेंस क्या है ये पूछा गया है। ये किससे रिलेटेड टॉपिक है? आईबीडी से। आईबीडी मतलब इन्फ्लेमेटरी बॉवेल डिसीज, इससे रिलेटेड ये टॉपिक्स है, तो इनका डिफरेंस यहाँ पर पूछा गया है। इसी तरीके से जो सेरो निगेटिव रूमेटॉइड आर्थराइटिस है या फिर सेरो पॉजिटिव रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, इनमें डिफरेंस पूछ सकता है। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं डिफरेंस बिटवीन के रिलेटेड, तो इस तरीके से क्वेश्चन भी अराइज हो सकते हैं। तो इस तरीके से 3 मार्क्स के लिए क्वेश्चन हो गए। Then next है question number 17, Explain 3 stages of iron deficiency anaemia. तो आयरन डिफिशियंसी एनीमिया के जो 3 स्टेजेस होते हैं उनको यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करने के लिए कहा गया है। Then next है question number 18, write about management of megaloblastic anaemia. Megaloblastic anaemia का मैनेजमेंट स्पेसिफाई किया गया है क्या? कुछ नहीं, सिर्फ मैनेजमेंट बोला है, तो यहाँ पर आपको दोनों मैनेजमेंट लिखने हैं। Then next है question number 19, explain pharmacological management of iron deficiency anaemia. Iron deficiency anaemia का फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करने के लिए कहा गया है, वही यहाँ पर आपको लिखना है। Then next है question number 20, give pharmacological and non pharmacological management of malaria. Malaria के दोनों मैनेजमेंट पूछे गए हैं, फार्माकोलॉजिकल भी और नॉन फार्माकोलॉजिकल भी, तो दोनों यहाँ पर आपको लिखने हैं। Then next है question number 21, explain etiopathogenesis of COVID-19। COVID-19 की ईटियोपैथोजेनेसिस मतलब ईटियोलॉजी और पैथोफिजियोलॉजी दोनों यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करने हैं। Then next है question number 22, explain different type of pneumonia. Different types के जो भी न्यूमोनिया होते हैं वो यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करने हैं, उनको एक्सप्लेन करना है। Then next है question number 23, enlist the clinical manifestation of COVID-19। अब कोविड-19 के यहाँ पर जो सिम्टम्स है, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन जो है वो इनलिस्ट करने के लिए कहा गया है। बहुत ही शॉर्ट क्वेश्चन है और आसान सा क्वेश्चन आया है। अब क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन को इनलिस्ट करने के लिए कहा गया है। क्वेश्चन कितने मार्क का है? 3 मार्क्स का। तो ऑलमोस्ट आपको 6 to 7 clinical manifestation आपको यहाँ पर लिखने पड़ेंगे, तभी वो 3 मार्क्स के होंगे। सिर्फ उनको इनलिस्ट करने के लिए कहा गया है, तो उस हिसाब से आपको लिखना पड़ेगा। ऑलमोस्ट 6 to 7 clinical manifestation आपको यहाँ पर इसके लिखने पड़ेंगे। The next है question number 24, write clinical manifestation and etiopathogenesis of osteoarthritis. तो ऑस्टियोआर्थराइटिस के क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन और इटियोपैथोजेनेसिस यहाँ पर आपको लिखने के लिए कहा गया है। The next question number 25, explain etiopathogenesis of rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis के यहाँ पर आपको इटियोपैथोजेनेसिस एक्सप्लेन करने के लिए कहा गया है। The next question number 26, explain different type of RA। RA मतलब क्या होता है? Rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis के जो भी टाइप्स है वो यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करने हैं। Question number 27, explain in detail about clinical manifestation of anxiety. तो यहाँ पर एंजाइटी की क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन पूछे गए हैं, सिम्टम्स पूछे गए हैं इन डिटेल। तो डिटेल इसकी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर लिखनी है, मतलब डिटेल में इनको एक्सप्लेन करना है। जो भी क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन है, जो भी सिम्टम्स है, उनको सिर्फ लिखना नहीं है, वहाँ पर उनको एक्सप्लेन भी करना है। उसकी डिटेल इंफॉर्मेशन यहाँ पर मांग रहा है, क्वेश्चन में उसकी डिटेल इन्फॉर्मेशन मांग रहा है, तो आपको डिटेल में उसको एक्सप्लेन भी करना है। जो भी सिम्टम्स आप लिखोगे उनको डिटेल में एक्सप्लेन भी करना है। तो इस तरीके से क्वेश्चन भी अराइज हो सकते हैं। तो कोई भी क्वेश्चन है आपको उसको पहले ध्यान से पढ़ना है, क्वेश्चन में क्या पूछा गया है वो देखना है प्रॉपरली, उस हिसाब से फिर आपको उसका आंसर लिखना है। Then next है question number 28, explain etiopathogenesis of depression. तो डिप्रेशन की जो भी इटियोपैथोजेनेसिस है वो यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करनी है। Then next है question number 29, Describe clinical manifestation of depression. Depression के जो भी क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन मतलब सिम्टम्स है वो यहाँ पर आपको डिस्क्राइब करने हैं। Then next है question number 30, describe the types of conjunctivitis. Conjunctivitis से रिलेटेड क्वेश्चन अराइज हो सकते हैं, इसके टाइप्स यहाँ पर आपको डिस्क्राइब करने हैं। Then next है question number 31, what is conjunctivitis, write about its management. तो कंजक्टिवाइटिस मतलब क्या होता है और उसका मैनेजमेंट में कुछ स्पेसिफाई किया गया है क्या नहीं, तो इसमें दोनों मैनेजमेंट यहाँ पर आपको लिखने हैं। Then next है question number 32, what is glaucoma, explain clinical manifestation of glaucoma. Glaucoma मतलब क्या होता है और उसके सिम्टम्स, उसकी क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन यहाँ पर एक्सप्लेन करने के लिए कहा गया है। तो इस तरीके से क्वेश्चन अराइज होता है ग्लूकोमा से रिलेटेड। Then next है question number 33, classify antimicrobials on the basis of their site of action. तो एंटीमाइक्रोबियल्स का क्लासिफिकेशन यहाँ पर पूछा गया है और एक स्पेसिफिक क्लासिफिकेशन पूछा गया है on the basis of their site of action, मतलब उनकी जो साइट ऑफ एक्शन है उसके बेसिस पे जो क्लासिफिकेशन किया जाता है एंटीमाइक्रोबियल्स का, वो क्लासिफिकेशन आपको यहाँ पर लिखना है। मतलब एक स्पेसिफिक कंडीशन दी गई है, क्लासिफिकेशन आप कोई भी नहीं लिख सकते, उनके साइट ऑफ एक्शन के अकॉर्डिंग जो भी क्लासिफिकेशन बनाया गया है एंटीमाइक्रोबियल्स का वही यहाँ पर आपको लिखना है। तो इस तरीके से क्वेश्चन अराइज हो सकते हैं एंटीमाइक्रोबियल रेजिस्टेंस इस चैप्टर में से। Then next है question number 34, discuss prevention of antimicrobial resistance. तो एंटीमाइक्रोबियल रेजिस्टेंस का प्रिवेंशन किस तरीके से करना है वो यहाँ पर आपको डिस्कस करना है। Then next है question number 35, explain various mechanism involve in resistance to antimicrobial agent. तो एंटीमाइक्रोबियल एजेंट का रेजिस्टेंस जो है उसमें जो भी मैकेनिज्म इन्वॉल्व होते हैं उनको यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करने हैं। एंटीमाइक्रोबियल एजेंट के रेजिस्टेंस के लिए जो भी मैकेनिज्म्स होते हैं वो सारे मैकेनिज्म यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करने हैं। तो इस तरीके से क्वेश्चन अराइज हो सकते हैं एंटीमाइक्रोबियल रेजिस्टेंस से रिलेटेड। Then next है question number 36, differentiate between primary and secondary dysmenorrhoea. Dysmenorrhoea ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो वुमेन्स हेल्थ में जो प्रीमेंस्ट्रुअल सिंड्रोम है या फिर पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम है या फिर डिसमेनोरिया है, तीनों टॉपिक से क्वेश्चन अराइज हो सकते हैं, उसमें से कोई भी टॉपिक पूछ सकता है। ज़्यादातर वुमेन्स में PCOS जो है ये कंडीशन ज़्यादा पाई जा रही है, इसलिए PCOS से रिलेटेड क्वेश्चन आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। PCOS मतलब पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम। तो तीनों टॉपिक इसमें डिसमेनोरिया, प्रीमेंस्ट्रुअल सिंड्रोम और PCOS तीनों टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इसमें से कोई भी क्वेश्चन अराइज हो सकता है। तो इस तरीके से क्वेश्चन अराइज हो सकता है। Differentiate between primary and secondary dysmenorrhoea. Primary और सेकेंडरी डिसमेनोरिया के बीच में जो भी डिफरेंस है वो यहाँ पर आपको लिखना है। Then next है question number 37, write etiopathogenesis and clinical manifestation of dysmenorrhoea. Dysmenorrhoea के ईटियोपैथोजेनेसिस और क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन आपको यहाँ पर लिखने हैं। Then next है what is polycystic ovary syndrome, mention its clinical manifestation.
पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम मतलब क्या होता है वो यहाँ पर आपको लिखना है, और उसके क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन मतलब PCOS के जो भी सिम्टम्स होते हैं वो यहाँ पर आपको लिखने हैं। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन होते हैं 3 मार्क्स के लिए। यहाँ पर हमने टोटल 38 क्वेश्चंस देखे 3 मार्क्स के, और जो भी importanttopics जो भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में पूछे गए हैं, बार बार उसी टॉपिक पे जो भी क्वेश्चंस आए हुए हैं वो टॉपिक हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.